तो दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बड़े मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं टेप नौट सिद्नी इंस्टिट्यूट में से क्वालिफाइड हूं और फिल्म एंड टेलिविजिन में और हमारा एक रूटी हिल में चोटा सा स्टूडियो भी है जिसमें हम वीडियो फिल् एक संभी एक्सेड वान जो कि फ्रोफेशनल कामरा में से एक माना हुए कैमरा है और यह मेरा फेवर्ट कैमरा है क्यूंकि अपने करीयर की शुरुआ इस इस कैमरे की खासियत यह की एक हमरा ने लेकाट क्योट बेस्ट है धिल्ट की ओपर नहीं जैसे कि आपको मालुम ही हो कि जो पहले समय में जो cameras used की जाते थे उनमें एक DV tape like a cassette used की जाती थी जो की अब काफी outdated हो चुकी है और आजकल के जो modern cameras है जिसमें से एक है sony pmw ex1 जो की memory cards लेते हैं instead of DV tape जो की एक बहुत ही बड़ी advantage है वो इसलिए की जो memory cards है वो जादा reliable है और memory cards हमें we can like use them as many times we want तो एक बर ही जब हमें इसमें recording कर भीते हैं तो just like कोई भी एक normal flash drive की तरह आप इसमें से जो भी data है copy करने के बाद आप उसको erase कर सकते हैं और फिर दुबारा सेम वही memory card आप use कर सकते हैं जितनी मजी बार आप चाहें एक पुरानी डीवी टेप की तरह नहीं जो कि आप जादो से जादा एक टेप के ऊपर तीन बर recording कर सकते हैं लेकिन उसके बाद अगर आप दुबारा दुबारा उसके ऊपर recording करना चाहेंगे तो आप देखेंगे कि quality में बहुत जारा difference आजाएगा क्योंकि जो टेप के ऊप दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि ये camera memory card based है तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये memory card दिखने में कैसा रहता है ये वो memory card है जो इस camera में डलता है और इसको Sony ने नाम दिया है S by S memory card जो कि फिलहाल market में 8GB से लेके 64GB तक available है तो दोस्तों memory card के इलावा इस camera में वही features हैं जो एक किसी भी professional camera में पाय जाते हैं तो जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगा आप देखी सकते हैं कि इसके इस side पर जो अभी आपको धेर सारे buttons लगे हुए आपको लगता होगा कि माल जाने बुबान जाने कि ये क्या कुछ है ले यूस्टों होने के लिए इन buttons को operate करने के लिए तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि सबसे पहले मैं शुरू करूंगा from right to left तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसमें एक ये button है जिसका नाम है white balance white balance का main मकसद ये है कि जो आपको आंखों से जो रोशनी नजर आ रही है जो आपको आंखों से जो colors नजर आ रहे हैं दिन में अगर आप धूप में अगर आप बीच पर घूम रहे हैं तो obviously जो फेस पे जो लोगों के जो light पढ़ रही होगी वो sunlight होगी और वो एक तरह जो light है वो yellowish light जो है सब के faces पढ़ रही होगी आसपस जो surroundings है उन पे भी एक yellow reflection white balance camera का properly set नहीं है तो maybe जो आप camera में जो recording करें वो सब कुछ yellow दिखाने के बजाए सब कुछ blue दिखाना शिरू कर दें तो कि जो की एक काफी unprofessional लगेगा और unnatural लगेगा because obviously जब कोई भी उसको वीडियो को देखेगा तो हर किसी के दिमाग में ये automatically ये सवाल आजएगा कि कैसे हो सकता है कि सुबे के 9 बजे जब धूब थी बीच पे तो सारा कुछ नीले रंका कैसे हो गया नीला exactly नीला नहीं नीला थोड़ा सा जैसे आप reflection बहु सकते हो नीली reflection face पे instead of yellow reflection from the sunlight तो white balance अगर आप camera करोगे proper तो उससे आपको बिलकुल बिलकुल accurate जो है color temperature मिलेगा color temperature यानी आपको बिलकुल accurate lighting जो आप अपनी आंखों से देख सकते हैं वही आपको same lighting जो है camera record करेगा दोस्तों ये सभी features जो यहाँ पे मौजूद हैं इनके बारे में मैं detail में अ यह दिखाना चाहता हूं कि यह जो button लगे हुए है इन button का हर एक button का मतलब क्या है तो white balance के बाद अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर तो इस button का नाम है gain control तो gain का basically मतलब यह है कि जो gain है वो camera में artificial light produce करता है उसका अभी आपको maybe इसका exactly आप समझ ना पा रहे हो कि इसका क्या मतलब है artificial light produce करनेगा लेकिन किसी किसी situation पर ऐसा हो सकता है कि आपको camera को adequate light ना मिल पाए जैसे कि एक dark room के अंदर जहां पर मुश्किल हो सकता है कि उसके अंदर जो जो लोग बैठे है कि उनके चहरे आपको clearly दिखाना मुश्किल हो सकता है तो gain control के थूँ आप camera में artificially जो है खोड़ी light produce कर सकते हो जिससे कि आपको कुछ हब तक लोगों के चहरे साफ दिखाने में मदब मिलेगी gain control के बाद एक जो next इसमें option है वो है neutral density filter neutral density filter हमें अपनी जो background को defocus करने में help करता है और साथ ही साथ अगर camera के lens पे बहुत ज़ादा किसी चीज की reflection पर रही हो for example अगर आप काफी sunny day पर बीच पर शूट कर रहे हो और पानी के थूँ जो है sunlight reflection अगर आपके camera पर काफी ज़ादा डल रही हो तो आप neutral density on करके उसको काफी हब तक control कर सकते हैं neutral density के बाद अगर हम और आगे बढ़ें तो यहां पर है आईरिस दोस्तों यह जो है feature इस camera में सिर्फ इस camera में नहीं हर professional camera में बहुत ज्यादा माइने रखता है यह सबसे ज्यादा important button है एक professional camera का और सबसे ज्यादा important option जिसको आपको बहुत ही carefully और ध्यान में रखके चलना पड़ेगा जो कि है मैं पिर दोराऊंगा आईरिस और दोस्तों यह काफी लोग इस बात में confused होते हैं कि जो आईरिस है और exposure है और aperture है यह तीनों अलग अलग चीज़े हैं लेकिन यह अलग चीज़े नहीं है यह जस्त अलग अलग नाम दिये गए हैं लेकिन इन तीनों का मतलब और exposure यह इसका मतलब यह है यह basically जो है अगर आप इसको मैनुल पर करते हो तो आगर आप इस साइट पर जो कैमरा के रिंग है आप इसको मैनुली ऑपरेट कर सकते हो और इससे होगा क्या कि आप जो है डल रही है अगर आपको लगए कि जो फेसिज हैं बहुत ज़्यादा ब्राइट नजर आ रहे हैं तो आप इसको थोड़ा से ट्विस्ट कर सकते हो और उसकी लाइटिंग को कंफोल कर सकते हो क्योंकि अगर वह बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपोज होंगे फेसिज तो छोटेएज दीडिया डियाओ केमर दोल उसके बीच में भी एक मेक्रो का बटन का फीचर होता है जिसमें से में से काफियों को मानूम भी होगा और रैसे को ना भी पता हो लेकिन मैक्रो बेसिकली यूज किया जाता है कि अगर आपको कोई सबजेक्ट किसी सबजेक्त को हो like for example अगर आपको जो नॉर्मनी जो क्या होता है अगर आप किसी चीज के एकदम पास में कैमरे को लेकर जाते हैं तो वो जो सामने वो जो ऑब्जेक्ट है वो ब्लर हो जाता है डी फोकस हो जाता है क्योंकि हर कैमरे का एक सब्सक्राइब डिस्तेंस को हम M.O.D कहते हैं तो अगर वो minimum object डिस्स्टेंस अगर वो कम हो जाए तो जो आपका जाए और ईश्डेक्टिद्अ में कि सब्सक्राइब डी फोक्स होना शुरू हो जाते मैक जो मैक्रो फीचेर है कि अगर color का online कर और अगर आप किसी चीज को बहुत बोसे शूट करना चाहते हैं जैसे फर एजमपल flowers, कुछ भी हो सकता है flowers, flags, like you know, extreme close-up of people तो अगर आप कुछ भी असक करना हो तो आप काफी नस्दीक में भी अगर आप के अमरे को लेके जाते हैं तो आपको जो object है वो तब भी focus में रहता है दोस्तों macro के बाद इस camera में जो feature है वो है focus जो की autofocus और manual focus आप किसी को भी set कर सकते हो depending upon your needs तांकि आप एक frame में जो एक आपका object आगे है और पीछे है आप अपनी मर्जी के अनुसार उन दोनों में से किसी को भी focus या फिर defocus कर सकते हो इसके इलावे इस camera में और भी features है जो की पीछे की तरफ है और इसमें से जो main button है वो on off का है एक तरफ पे camera है एक तरफ मीडिया आप करेंगे तो camera on हो जाएगा और शूट करने के लिए prepared हो जाएगा और अगर आप मीडिया पर जाओगे तो यह camera आपको library में ले जाएगा और आपको जो भी आपने पिछले जो भी clips record की होंगी उसका वो सारी information वहाँ पे नजर आएगी और अगर आप चाहें उन clips को delete कर स सकते हैं और उसमें कुछ और भी options हैं जो कि काफी useful हो सकती है और उसके इलावा इसमें जो main जो पीछे है audio के controls है तो जैसा कि आप देख सकते हैं internal mic आप यूज कर सकते हैं और उस mic का जो level है आप manually control कर सकते हो या फिर इसमें auto control की option भी है हम audio के बारे में detail में अगले tutorial में बा की दियान दें तो यहां पर जितने भी controls आपको नजर आ रहे हैं यह सभी media के लिए हैं तो तांकि अगर आप आपको यह अगर आपको clip review करनी हो कि आपने अभी क्या record किया है तो आप media में जाएंगे और यहां पे जैसा कि आप अपने DVD के remote में होता है play button pause button forward stop यह सभी buttons यहां पर लगे हुए हैं ताकि आपको अगर आपको लगे कि नई इस clip में कोई कमी है तो आप साथ की साथ उसको delete कर सकें और अगली अपनी नई clip दुबारा से shoot कर सकें इस camera में record करने के लिए दो तरफ buttons हैं एक उपर की तरह और एक right hand side पर जो की main on of recording का button यही है और इसके साथ अ आपको एक record review button भी नजर आएगा जो की shooting के दौरान काफी useful होता है क्यूंकि अगर आप इसको press करेंगे button को तो आपको सबसे अपनी जो last अपनी clip जो record की होगी उसका 3 seconds का quickly आपको review दिखा देगा कि आपने क्या record किया है यह काफी helpful रहता है camera में के लिए अगर आपने make sure करना हो कि आपने audio properly capture की है या फिर अगर आपने make sure करना हो कि सब कुछ frame में है तो आप record review दबाके वो सभी चीज़ें चेक कर सकते हो अगर उसमें अगर कोई कमी पेशी है तो आप फिर दुबारा से record कर सकते हो तो उसके इलावा record review के इसके साथ में जो एक और button है वो है expanded focus जो की एक तना से जो भी आपको एक frame में नजर आ रहा है उसको times two कर देता है यानि कि वो zoom in हो जाता है तांकि अगर आपको कोई अगर आप maximum अगर आपने zoom in भी अपना camera किया हो है still जो जो में subject है जो आप उस camera में capture करना चाह रहे हो वो still बहुत दूर के distance पे है तो अगर आप expanded focus कर तो वो camera दो गुना जाला आगे zoom in हो जाएगा तो दोस्तों इसी के साथ हम tutorial 1 यही पर smart करते हैं मुझे उमीद है कि जो जो भी मैंने आपको इस camera के basic functions के बारे में बताया वो आपके लिए useful होंगे और लेकिन मैं आपने अगले आने वाले tutorials में इस camera के एक एक feature के बारे में detail म बात करूंगा तांकि आपको यह मालूम पढ़ सके कि आपको किस situation में इस camera के किस control को कैसे उस आपको उसको use में लाना है तांकि आप एक awesome, perfect और professional video create कर सके हैं Thank you very much